यह माइनिस 42 वोल्ट है और इस साइड अगर हम चेक करते हैं तो प्लस 42 वोल्ट आएगा लगवग 84 वोल्ट हमारा यहाँ पे तयार कर रहा है हेलो दोस्तो मेरा नाम है गोतम और आप देख रहे हैं यूलैक लिक्टोनिक्स और दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको 3030 ट्रांसफर्मर का पावर्ड सप्लाई बना कर दिखाने वाला हूँ तो यहां पे आप टांसफर्मर देख सकते हैं यह 3030 8 Child का यह टांसफर्मर है और इसमें 0.16 का भी अप्छन दिया गया है और यह हुमारा ट्रांसफर्मर नाम है दोस्तो प्यूर कॉपर का यह टांसफर्मर है यहां पे जो वायर का लूप निकला हुआ यहां पे भीक अ दे गया है तो यहाँ पर पांच वायर है तो तीन वायर आप यहां पर मोटा वाला देख सकते हैं जो कि 30308 Ampere के लिए यूज किया गया है उसके बाद यहाँ पर जीरो बारा जैसे फैन हो गया बेस्टेवल बोड हो गया उसको यूज करने के लिए जीरो बारा का ओप्सन दिया जाता है उसके बाद यहां पर देखें बैक सैड में यह प्रैमरी सेक्शन से यह हमारा रेट कलर का वायर जो निकलता है जहां पर हम 220 वोड ऐसी सप्लाई दें लेते हैं लेकिन उनको यह नहीं पता होता है कि इसमें रेक्टिफायर कौन सा लगाए और कैपासीटर कौन लगाए तो यहां पर जो तीस जिरो तीस आठेमपेर का ट्रांसफर्मारी दोस्तों इसका पावर सप्लाई बनाने के लिए मैं यहां पर दो कैपासीटर यूज कर करके तीस वोल्ट का भी पावर सप्लाई बना सकते हो उसके बाद तीस जिरो तीस का भी पावर सप्लाई बना सकते हो और आप तीस और तीस करके साट वोल्ट का भी पावर सप्लाई बना सकते हो लेकिन मैं यहां पर तीस जिरो तीस आठेमपेर का डियोल सप्लाई बनाने वाला हूँ तो उसकी लिए मैंने यहाँ पर जो कैपसीटर लिया है दोस्तों इसका वेल्यू आप यहाँ पर देख सकते हैं 10,000 UF 50 V का यह कैपसीटर है यहाँ पर आप 63 V भी ले सकते हैं यहाँ पर आपको कैपसीटर का जो वोल्ट है टांसफर्मर से लगवग ज्यादा ही होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर अगर 30,030 है तो जब यह DC में जाएगा तो लगवग यह 40-42 V के आसपास में आ जाएगा यहाँ पर 30 V है तो 30 V में आप जो है 1.4 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो वहाँ पर जितना भी वोल्ट आएगा उससे अधिक वोल्ट का ही आपको यहाँ पर कैपसीटर का वेल्यू लगाना है तो जैसे 30 V है इसमें मल्टिप्लाइ करेंगे 1.4 से तो 40-42 V के आसपास में आए करते हो तो यहां पर आप दो कैपसीटर लेना है जो की 10-100,000 UF 50V, 60V, 80V भी ले सेकते हो लेकिन 80 retrospect के जरूरत नहीं है क्योंकि यहां पर 50-0-50 रहता 60-0-60 रहता तो 8V का यूज जो हमारा capacitor है अगर 125 प्रामे सिंगल पिस मिलता है पचास वोल्ट का तो 80 वोल्ट का आप माने तो 180 या 200 में एक पिस मिलेगा तो वो प्राइज का फर्क हो जाता है बाकी यहाँ पर यह यूज हो रहा है वोल्ट के according तो आप यही यूज करें ठीक है उसके बाद मैं यहाँ पर rectifier है बहुत जगह यूज किया जाता है बहुत ही heavy यह rectifier है तो मैं इसका यूज करने वाला हूं क्योंकि बहुत लोग क्या करते हैं कि capacitor तो बरे लगा देते हैं लेकिन rectifier के जगह पे वही 54,8 या 64 जो डैवर्ड आते है नॉर्मली वही यूज कर लेते हैं तो ऐसे में क्या ह होता कि ampere drop होने लगता है इसलिए आप जब भी power supply heavy transformer का बनाए तो आप ज़्यादा तर rectifier का ही यूज करें क्योंकि यह heavy ampere का होता है और बहुत अच्छा work करता है उसके बाद यहाँ पे देखिए 0-12 के लिए normal सा rectifier बना लेंगे जैसे 2399 में हो गया 2408 हो गया आप वो यूज कर सकते हो आप 4007 भी यूज कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे 500 mili ampere से एक ampere के बीच में ही होता है तो आप 4007 तिरपन निनान में वो devote भी यूज कर सकते हो तो मैं इसका भी power supply बना कर दिखाने वाला हूं तो इसको side में रखते हैं और इस इस capacitor और इस rectifier को मैं PCB पर design करता हूं क्योंकि यह जो मैं power supply बना रहा हूं नेक्स्ट प्रजेक्ट में आपको एक 2.1 का heavy amplifier बना कर दिखाने वाला हूं उसी में मैं इसका यूज करने वाला हूं तो यहाँ पर मैं इस capacitor को 0 PCB पर मैं mount कर लेता हूं देखिए यहाँ पर यह 0 PCB है जो कि market में बहुत easily मिल जाएगा और दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने already इसमें hole करके रखा है क्योंकि इसमें जो पहले hole होते हैं बहुत ही छोटे होते हैं तो देखिए दोस्तों मैं यहाँ पर इसको कुछ इस परकार से लगाने वाला हूँ यहाँ पर इस परकार से मैंने लगा दिया है जैसे देखिए इस साइड अगर माइनिस है तो इस साइड प्लस आ गया तो इस साइड दूसरे कैपरसीटर का माइनिस रखना है क्योंकि मैं यहाँपे डूल सप्लाई बना रहा हूँ इसलिए आपको इसी परकार से capacitor का combination रखना है जैसे यहाँ पर देखिए यह हमारा minus है और यह वाला plus है तो दूसरे वाला capacitor का यह minus है और यह plus है तो बीच में जो minus और plus एक साथ जुरेगा यह ground में चला जाएगा बाकी यहाँ पर यह minus हो जाएगा और plus हो जाएगा तो इस capacitor को मैंने 0 PCB पर लगा दिया है और यहाँ पर मैं इसको solding कर लेता हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर इस reactive hair को लगा कर इसके साथ connection करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर दिखी दोस्तों मैंने इस capacitor को 0 PCB पर अच्छे से solding कर लिया है उसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि यह जो हमारा reactive hair है इसको मैं इस side से लगा लेता हूँ आप अपने हिसाब से कहीं भी इसको लगा सकते हैं लेकिन आपको यह भी देखना है कि यह जो हमारा capacitor है इसका minus side कौन सा है और plus side कौन सा है तो यहाँ पर इस reactive hair में अगर हम देखें तो सब कुछ clear लिखा हुआ यहाँ पर यह जो हमारा first वाला pin है यह minus का है और यह plus का है बीच वाला दोनो AC के लिए है और यहाँ पर कट का भी निसान बना होता है अगर यह AC भी नहीं लिखा है minus plus भी नहीं लिखा हुआ है तो यह जो हमारा cut होता है यह plus होता है तो जैसे यह जो plus हो जाएगा और just side minus हो जाएगा बीच वाला हमेशा दोनो AC के लिए होता है तो मैं यहाँ पर इसको लगा लेता हूँ क्यूंकि capacitor का minus इस side है तो यहाँ पर इस capacitor का minus इस side है मैं यहाँ पर इस परकार से लगा देता हूँ इसमें इस परकार से मैंने लगा दिया है आप चाहे तो इस erective hair के साथ hitsing भी लगा सकते हो लेकिन यह ज़्यादा heat भी नहीं होता है यहाँ पर मैं इस leg को इस capacitor के साथ connection करने वाला हूँ देखिए दोस्तों मैंने इस erective hair को मैंने यहाँ पर इस परकार से लगा दिया है और यह जो हमारा यह वाला pin है यह rective hair का plus है और यह rective hair का minus है तो यहाँ पर यह जो हमारा pin है यह आ जाएगा इस capacitor के minus वाले में इस set देखिए minus है तो यह direct rectifier का minus इस capacitor के minus पर आ जाएगा उसके बाद यहाँ पर plus वाला capacitor के plus पर आ जाएगा यह दोनों हमेशा खाली रहेगा क्योंकि इसमें supply आएगा transformer का AC वेला वायर और यह जो हमारा दोनों point है दोस्तो यह आपस में एक साथ में connection करना है मैं आगे आपको connection करके दिखाऊंगा सबसे पहले मैं यहाँ पर वायर के through इस capacitor के साथ connection कर लेता हूँ तो आईए मैं यहाँ पर फटा फट से minus और plus का connection इस capacitor के साथ करके आपको दिखाता हूँ तो देखी दोस्तों यहाँ पर मैंने इस capacitor में solding कर दिया है इस rectifier से यह जो हमारा rectifier का minus है यह चला जाता इस capacitor के minus पर और दूसरे capacitor पर चला जाता है plus पर तो इस capacitor का plus और इस capacitor का minus यह दोनों point अभी हमारा खाली है यहाँ पर तो यह वाला और यह वाला आपस में एक साथ connect हो जाएगा यह किसी rectifier के साथ connect नहीं होगा यह आपस में एक साथ connect रहेगा यह ground हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर ये दोनो AC के लिए हो जाएगा तो मैं यहाँ पे एक साथ इस दोनो point को connect कर लेता हूँ तो यहाँ पे देखी दुस्तों मैंने इस capacitor का plus और minus एक साथ मैंने connect कर दिया है तो कुछ इस परकार से reactive higher और capacitor का connection होगा और यहाँ पे 30-0-30 कैसे connect होगा यहाँ पे तो मैं आपको बता देता हूँ जैसे 30-0-30 जो आएगा तो 0 वाला यहाँ पे connect हो जाएगा और 30-30 यहाँ पे connect हो जाएगा और आपका जो pure DC output कहाँ से होगा minus यहाँ से होगा plus यहाँ से होगा और 0 से ही वो GND output हो जाएगा इस प्रकार से यहाँ पे 30-34 के लिए यहाँ पे power supply बन चुका है इसके बगल में मैं एक छोटा सा power supply बनाने वाला हूँ जो की 0-12 के लिए होगा तो दोस्तों मैं यहाँ पे 12V power supply के लिए यह वाला rectifier यूज करने वाला हूँ D2SV 60 यह 1.5 ampere का rectifier है और 600V तक यह काम करता है उसके बाद यहाँ पे capacitor इसमें मैं 22-25V का मैं यूज करने वाला हूँ तो यहाँ पे मैं इस rectifier को लगा लेता हूँ और इस capacitor को भी मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए इस rectifier का जो प्लस वाला पॉइंट है यह हमारा left side में है और इस rectifier का plus right side में है तो यह कर जुरूरी नहीं है कि plus right side में होगा यह left side में भी हो सकता है right side में भी हो सकता है यहाँ पे right side में है और इस rectifier में left side में है तो मैं यहाँ पे इसको पहले सिधर है और माइनस सिधर है ताकि मैं connection अच्छे से कर सकूँ तो मैं यहाँ पे इस रेक्टिफायर के साथ कैसे connection करूँगा जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बता था बीच बाला दोनों हमेशा c होता है बाकी साइड बाला माइश और प्लस होता है तो इसमें भी आगर आप देखें तो यहाँ पर सिम्बल बना हुआ है यह दोनों zero c है और यह प्लस और यह माइनश है को क्या ककपशिटर है में connection कर दूँगा और जो माइनेस वाला है वो माइनेस के साथ मैं यहां पर connection कर दूँगा यह दोनों बीच वाला खाली रहेगा कि कि यह दोनों हमारा पावर सप्लाई AC के लिए है तो मैं यहां पर AC के लिए इसको अलक्स निकाल दूँगा जिसमें 12 वोल्ट आएगा जो टांस्फरमर से आएगा और यह दोनों जो पीन हमारा बच गया है यह कैपसीटर के मैनेस पर चला जाएगा और यह कैपसीटर के प्लस पर चला जाएगा तो आएए मैं यहां पर इसका कनेक्शन कर लेता हूं तो यहां पर देखी दोस्तों 12 वोल्ट के लिए हमारा पावर सप्लाई बनके त्यार हो चुका है यह जो हमारा रेक्टिफ हैर है इसका दोनों बीच वाला पीन यह 0-12 के लिए निकल जाता है और इस प्रकाद से 3030 0-12 के लिए मैंने यहां पर पावर सप्लाई बना दिया है और बारा बॉल्ट यहां से निकलेगा जो कैपासिटर का मैनेस और प्लस है यहां से निकलेगा और सक्वानेलो ! है यहां से निकले का जैसे यह मारा माइनेस 30 का राउन्ड अगराइन प्लस 30 होगा तो यह जो side वाला दोनो ब्लेक कलर है यह हमारा 30 और 30 यहां opinions यह जो हमारा 30 और 30 है इसे rectifier के दोनो बीच में चला जाएगा देखिए यह rectifier के दोनो बीच वाले पीन पे आ जाता है यहां पे उसके बाद यह जो हमारा 0 वाला पॉइंट बसता है ये capacitor के minus और plus जहाँ पर मैंने connection किया था एक साथ वहाँ पर चला जाएगा यहाँ पर 30-0-30 का connection हो चुका है उसके बाद मैं यहाँ पर 0-12 का connection कर लेता हूँ 0-12 का connection बहुत ही simple है यहाँ पर जो दो point निकले हैं वहाँ पर इसका connection कर देना है तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों power supply के connection कर दिया है जैसे देखिए यह 30-0-30 का हमारा यह AC supply है तो यह जो हमारा 30 और 30 है यह चला जाता है rectifier के बीच वाले pin में और जो हमारा 0 या GND हो यह चला जाता है capacitor पर जहाँ पर मैंने minus और plus एक साथ मैंने sort किया था तो यह ground के लिए हो जाता है तो 30-0-30 यहाँ पर इस प्रकार से connection हो जाएगा और जो हमारा 0 बारा है यह direct यहाँ पर लग जाएगा जैसे rectifier में दो pin है तो बीच वाला में यह लग जाएगा और इसमें AC बाले में कोई minus प्लस नहीं होता है जैसे 0-12 हुआ तो आप आपस में भी किसी में भी लगा सकते हो चाहे इसमें या इसमें AC बाले में कोई minus प्लस नहीं होता है यहाँ पर AC में connection करने के बाद DC कहां से output होगा इस capacitor का यह minus है तो यहाँ से minus 30V निकलेगा GND यहाँ से निकलेगा प्लस 30V यहाँ से निकलेगा उसके बाद यहाँ पर 0-12 का connection मैंने किया था तो यहाँ से 0-12 निकलेगा आईए मैं यहाँ पर power supply देता हूँ इस transformer में और एक बार volt को check करके दिखा देता हूँ कि हमारा जो volt है कितना तयार कर रहा है DC में तो दोस्तों मैंने इस transformer में power supply दे दिया है मैं आपको volt को check करके दिखा देता हूँ पहले मैं AC को check करके दिखाऊंगा फिट DC को भी check करके आपको दिखाऊंगा AC पर मैं यहाँ पर 200 पर point कर लेता हूँ 200 पर मैंने point कर लिया है AC पर AC पर मैं point करने के बाद मैं यहाँ पर आपको check करके दिखा देता हूँ यह black वाले को इस 0 पर रखना है और जो हमारा AC है जैसे 30 और 30 है तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे देखिए यहाँ पर 29.5 है तो यहाँ पे 220 के जगवा पे कुछ कम मिल लहाओ वोल्ट इसलिए इतना आ रहा है एक वोल्ट कम बता रहा है लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं 3030 है और यहाँ पे 012 के जगवा पे देखिए कितना वोल्ट आ रहा है मैं आपको चेकर के दिखा देता हूँ यहाँ पे 12 है उसको black वाले को ground पर रख लेना है यहाँ पर आप बोलोगे कि यह AC हमारा GND है तो आपने AC पर क्यों लगा है तो dual supply में दोस्तो ऐसा ही होता है आपको यहाँ पर minus plus जहाँ पर capacitor मिलता है वहाँ पर GND बनता है तो यह इस props को आप यहाँ पर रखें उसके बाद यहाँ पर देखिए कितना minus बोल्ट बन रहा है तो देखिए दोस्तो यहाँ पर देखिए दोस्तो minus 42 बोल्ट बन रहा है मैंने starting में आपको बताया था कि जैसे यहाँ पर 30 बोल्ट है तो आप 30 बोल्ट के साथ 1.4 multiply करेंगे तो 42 बोल्ट 40 से 42 बोल्ट के आसपास में आएगा तो यहाँ पर देखिए यह इतना ही बोल्ट हमारा तयार कर रहा है देखिए यह minus 42 बोल्ट है और इस साइड अगर हम चेक करते हैं तो प्लस 42 बोल्ट आएगा देखिए यह हमारा 42 बोल्ट आ रहा है अगर हम 0 को छोड़ कर दोनों कैपसिटर पर चेक करेंगे तो देखिए कितना बोल्ट हमारा तयार कर रहा है लगभग 84 बोल्ट हमारा यहाँ पर तयार कर रहा है तो यहाँ पर आपने देखा कि 30 30 जब मैंने power supply बनाया तो 30-30 में आप 1.4 से multiply करेंगे तो उतना ही volt आएगा जितना मैंने आपको बताया था 42 volt का अस्वास में यह minus 42 volt है और यह plus 42 volt है उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि 12 volt पे हमारा कितना volt बन रहा है इस side हमारा minus इस side हमारा plus है और इस side हमारा minus है तो यहाँ पे चेक करने का देखिए दोस्तों कितना volt हमारा बन रहा है लगवा कि 16 volt बन रहा है जब इस पे load पड़ेगा तो लगवा कि यह 2-3 volt drop होगा ज्यादा volt इसलिए बता रहा है क्योंकि यहाँ पे 25 volt का capacitor लगा है यहाँ पे solar volt का भी capacitor चलेगा क्योंकि 12 volt का यह हमारा loop निकला हुआ है लेकिन ज्यादा तरह आप कोशिस करें कि इस पे 25 volt का ही connection करें तो अच्छा रहेगा तो यहाँ पे आपने देखा कि यह बहुत अच्छा से हमारा काम कर रहा है power supply और यह जो हमारा rectifier है दोस्तों यह hit बिल्कुल नहीं हो रहा है क्योंकि power supply के according मैंने आपे capacitor rectifier सभी का ध्यान मैंने रखा है तो यहाँ पे hitting का कोई issue नहीं है और power supply बहुत अच्छा से काम कर रहा है तो इस परकार से दोस्तों आप 30308A का transformer से power supply बना सकते हो तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज लाइक करें शेर करें और हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन सुभ हो